तो इन पंक्तियों की सव प्रसंग व्याख्या कुछ इस प्रकार से है प्रसंग प्रस्तुत पंक्तिया हमारी हिंदी बॉलिवड मूवी कूली नंबर वन से लिए गई है और जिसको गाया वह लिखा है अलका जी ने तो जिसमें करिश्मा जी अपने बाबू शोना गोविंदा जी को आला मार मार के रेडा आ रेडा हमारी गली में आ जाना ये कहके बला रही हैं किसलिए बला रही हैं ये हम व्याख्या में देखेंगे तो प्रस्तूत पंक्तियों में करिश्मा जी अपने बाबू शोना गोविंदा जी को ये कह रही हैं कि जब भी तुम्हारी अड़ी लाउन लाउन करने लगे यानि कि तुम्हें शरीर में खुर्क होने लगे मुझसे मिलने की खुर्क पढ़ने लगे तो तुम हमारी गली में जरूर आना मैं तुम अपने गली में आला मार मार के रेडा रेडा जरूर बुलाओंगी तो जैसे तुम हमारे गली मोहले में पहुंचोगे तो मैं अपना गेट बिल्कुल भी नहीं खोलूँगी और तुमने मेरे घर के बाहर मुझे बलगना है अगर तुमें मुझे देखने का मन हो और थात मुझे वीडियो कॉल करने का मन करे तो तुम जो है मुझे वीडियो कॉल कर सकते हो हमारे वाइफाई का पासवर्ड यूज करके ठान før ठोन तुझा पैंटी दो बेलचक गएंटी जो मैं कभी भी नहीं उठाउंगे अगर फिर भी तुम्हारी खुरकमठी दूर नहीं होती है तो मैं तुम्हारी खुरकमठी दूर करने के लिए अपने तिनों कुटे और अपने दो बाईईों समयत तुम्हारे पिछे लगा दूंगी और फिर तुम जब खीट मारते हुए अपने पौंचे कुझ के वहां से खीट बटोगे तो फिर भी अगर तुमें लगे कि अभी भी तुम्हा एक खुरक मठी दूर नहीं हुई है तो फिर तुम समझ जाना कि हमारी गली आ जाना आ जाना क्या मतवल था तो इसलिए इसमें अर्थात ये कहना चाहती है कि जितने भी बाबुश होना है एक दूसरे के गली महले में ना जाएं कितना भी तुम्हारे बाबुश होना तुम्हें अपने महले में बुलाए कभी उसके गर में नहीं जाना क्यूंकि ऐसे किसी के महले में जाने से खजली ही होती है वो आपने फेमस डायलेक तो सुना होगा